हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Xmart Study में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में देखेंगे 1000 जीके के पार्ट टू को। देखिए, इससे पहले इसका पार्ट वन ऑलरेडी प्रोवाइड करा रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा या चैनल के अंदर प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा, तो वहाँ से क्लिक करके आप इसको, इसके पार्ट वन जो है उसको भी आप देख लेना। ध्यान दीजिए, इस वीडियो में फ्रेंड्स सामान्य विज्ञान, Current Affairs और सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन ऐड हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पूरा वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, ठीक है। और इसका पार्ट वन आपको जरूर देखना है। पार्ट वन में मैंने आपको 130 क्वेश्चन प्रोवाइड कराया था और ये पार्ट टू है, इसमें पूरे 100 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराएंगे। कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके, जितना छोटा वीडियो हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, सभी साथी वीडियो को एक बार एक, अपना एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, दोस्तों को भी इन्वाइट कर दीजिए। और जो साथी लोग नए हैं आप लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। तो देखिए पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर, सभी साथी ध्यान देना। पहला क्वेश्चन ध्यान दीजिए, इंडियन एयरलाइंस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राइट आंसर क्या आएगा सभी साथी बताएंगे। सभी साथी आप लोग नोट करते चलना कि कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हो रहे हैं, ठीक है, या फिर आप कमेंट करके भी बताते चलिए, इस तरह से आपका प्रैक्टिस होते रहेगा। तो ध्यान देना, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा दिल्ली में। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि देखिए दो हज़ार तेरह, 2013 को जो है इंडियन एयरलाइंस का मुख्यालय दिल्ली बनाया गया था, दिल्ली के एयरलाइंस हाउस में, ठीक है, दिल्ली के एयरलाइंस हाउस में इसका मुख्यालय है अभी वर्तमान में, लेकिन 2013 से पहले इसका मुख्यालय जो है वो मुंबई में था, ये आपको याद रखना है। आगे देखिए, रेगुड़ मिट्टी नाम है किस मिट्टी का? प्यारे साथियों बताना किस मिट्टी को रेगुड़ के नाम से जानते हैं। तो प्यारे साथियों ध्यान देना, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा काली मिट्टी। काली मिट्टी को रेगुड़ के नाम से भी जाना जाता है, याद रखना। और ये काली मिट्टी भारत में सबसे अधिक महाराष्ट्र राज्य में पाई जाती है, महाराष्ट्र में, याद रखना। और जो कि काली, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है, कपास की खेती के लिए, याद रखना। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आ जाएगा माही नदी। अरब सागर में गिरने वाली नदी इनमें से कौन सी है? तो याद रखना माही नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहिए और एक्सिल बनाने वाली रेलवे यूनिट कहाँ अवस्थित है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली और बेंगलुरु। पहिए और एक्सिल बनाने वाली रेलवे यूनिट कहाँ अवस्थित है? तो याद रखना दिल्ली और बेंगलुरु में। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, भारत में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है? सभी कमेंट करेंगे, भारत में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा कुएं और नलकूप। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, सभी याद रखना। भारत में सिंचाई का प्रमुख, सबसे प्रमुख साधन क्या है? तो याद रखना कुआं और नलकूप। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, अब तक काम आने वाला विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन कौन सा है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, अब तक काम आने वाला विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन का नाम है फेरी क्वीन। याद रखना ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सह्याद्री क्षेत्र के नाम से निम्नलिखित में से कौन जाना जाता है? प्यारे साथियों, सह्याद्री क्षेत्र के नाम से निम्नलिखित में से कौन जाना जाता है ये पूछा गया है। तो याद रखना पश्चिमी घाट को, पश्चिमी घाट को सह्याद्री के क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, याद रखना। और ये ज़्यादातर जो है महाराष्ट्र राज्य में ही फैला हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, भूमि में पौधों की जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है किस प्रकार का जल? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, भूमि में पौधों के जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है केशिका जल, याद रखना। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन उत्तक का उदाहरण है? तो ध्यान देना इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा रक्त। रक्त जो है एक प्रकार का उत्तक का उदाहरण है, याद रखना। उत्तक का अध्ययन विज्ञान के किस शाखा में किया जाता है? तो याद रखना हिस्टोलॉजी के अंतर्गत, हिस्टोलॉजी, ठीक है, हिस्टोलॉजी के अंतर्गत उत्तकों का अध्ययन किया जाता है, ये आप याद रखना। आगे देखिए, किण्वन की क्रिया में कौन सी गैस निकलती है? किण्वन की क्रिया में कौन सी गैस निकलती है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा carbon dioxide gas. Option number A आपका करेक्ट है। किण्वन की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो बाहर निकलती है, ये आप याद रखना। आगे देखिए, शहद में मुख्यतः क्या होता है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, शहद जो है वो कार्बोहाइड्रेट का स्रोत होता है, याद रखना। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आएगा, कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए, समुद्री घोड़ा किस वर्ग का उदाहरण है? प्यारे साथियों ध्यान देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। समुद्री घोड़ा किस वर्ग का उदाहरण है? तो याद रखना सभी मत्स्य वर्ग का उदाहरण है समुद्री घोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन ईंधन तत्व नहीं है? निम्नलिखित में से कौन ईंधन तत्व नहीं है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, थोरियम, यूरेनियम, रेडियम, ये तीनों जो है ये ईंधन तत्व है, लेकिन हीलियम ईंधन तत्व नहीं है। हीलियम जो है गैस है, याद रखना, वायुमंडल में पाई जाने वाली सबसे हल्की गैस है, ठीक है, सबसे हल्की गैस है, याद रखना है सभी को। तो प्यारे साथियों ध्यान देना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल हीलियम आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, क्योंकि ये तीनों जो है ये ईंधन तत्व है, लेकिन हीलियम जो है ये गैस गैस है, सबसे हल्की गैस है, याद रखना हीलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पराध्वनिक विमान उड़ते हैं किस चाल से? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, पराध्वनिक विमान जो होते हैं वो उड़ते हैं ध्वनि की चाल से भी अधिक चाल से। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, याद रखना ध्वनि की चाल से अधिक चाल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेनिसिलिन की खोज किसने की? प्यारे साथियों ध्यान देना, पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। ये क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हड्डी खाद के रूप में प्रयुक्त की जाती है क्योंकि इसमें पोषक तत्व उपलब्ध होता है। कौन सा पोषक तत्व? तो ध्यान देना सभी, हड्डी को खाद के रूप में प्रयुक्त करते हैं क्योंकि इसमें फास्फोरस पोषक तत्व उपलब्ध होता है, याद रखना। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीडल के अनुसार जाइलम वाहिकाओं की सर्वप्रथम उत्पत्ति हुई किसमें? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, चीडल के अनुसार जाइलम वाहिकाओं की सर्वप्रथम उत्पत्ति हुई थी स्तंभों में। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ह्यूमरस अस्थि कहाँ पाई जाती है?
तो प्यारे साथियों ध्यान देना, ह्यूमरस अस्थि ये जो है ऊपरी भुजा में पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है किसके द्वारा? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां केंद्रक के द्वारा नियंत्रित होती है। याद रखना ऑप्शन नंबर डी केंद्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? अर्थात रजिया बेगम जो भारत की प्रथम महिला शासिका थी, इनको पद से हटाने में किसका हाथ था? तो ध्यान देना सभी साथी, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आ जाएगा तुर्कों का। ऑप्शन नंबर ए राइट है, सभी याद रखना तुर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अकबर के युवावस्था में उसका संरक्षक कौन था? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, अकबर के युवा अवस्था में उसका संरक्षक था बैरम खां। याद रखना बैरम खां उसका संरक्षक था अकबर के युवा अवस्था में। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के लिए प्रथम आम चु-, आम चुनाव कब हुए थे? तो प्यारे साथियों ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो याद रखना उन्नीस सौ बावन में लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? तो याद रखना उन्नीस सौ बावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, शून्य की खोज किसने की थी? ध्यान देना, शून्य की खोज आर्यभट्ट ने की थी। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर आएगा, सभी साथी याद रखना आर्यभट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचवर्षीय योजना को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? तो प्यारे साथियों दो बातें याद रखना, पंचवर्षीय योजना को बनाता है नीति आयोग। अभी योजना आयोग का नाम जो है बदल दिया गया है, पहले योजना आयोग के नाम से जाना जाता था, नीति आयोग याद रखना, नीति आयोग बनाता है और उसको अंतिम रूप देता है राष्ट्रीय विकास परिषद, और दोनों का ही अध्यक्ष होता है कौन? याद रखना भारत के प्रधानमंत्री। ठीक है, राष्ट्रीय विकास परिषद और यो-, योजना आयोग दोनों का ही योजना, योजना आयोग यानी नीति आयोग के अभी वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? तो याद रखना राजीव कुमार जी, राजीव कुमार याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में राष्ट्रपति चुना जाता है किसके द्वारा? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव होता है निर्वाचित सांसदों व विधानसभा, माफ करना विधानसभा के सदस्यों के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किए जाते हैं? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, अनुच्छेद 18 में यह वर्णित है कि भारत रत्न, पद्म विभूषण जितने भी पुरस्कार हैं ये इन सभी का उल्लेख अनुच्छेद 18 में किया गया है, तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोकसभा के पिता के रूप में जाने जाते हैं कौन? ध्यान देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लोकसभा के पिता के रूप में कौन जाने जाते हैं? याद रखना जीवी मावलंकर, जो कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। कौन थे? लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। कौन? जीवी मावलंकर। याद रखना, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार का प्रमुख विधि अधिकारी कौन होता है?
तो ध्यान देना सभी साथी, भारत सरकार का प्रथम प्रमुख जो है विधि अधिकारी होता है भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल जिसको बोलते हैं। याद रखना ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के संविधान निर्माताओं ने न्यायिक पुनरावलोकन के विचार को ग्रहण किया है किस देश से? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, न्यायिक पुनरावलोकन के विचार को यूएसए अमेरिका के संविधान से लिया है भारतीय संविधान में। याद रखना ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मौलिक कर्तव्य, मौलिक मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो ध्यान देना, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है प्यारे साथियों, याद रखना मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। और किस देश से लिया गया है? तो याद रखना रूस से मौलिक कर्तव्यों को लिया गया है। ठीक है, चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन, किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में एसेज एसेज ट्रॉफी 2019 जीती है? ध्यान देना करंट का क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में एसेज ट्रॉफी 2019 जीती है? तो याद रखना ऑस्ट्रेलिया ने। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? हर वर्ष। तो प्यारे साथियों ध्यान देना, विश्व ओजोन दिवस हर वर्ष मनाया जाता है 16 सितंबर को। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में सीएम और मंत्रियों को अपनी सैलरी से इनकम टैक्स भरने का निर्णय दिया है या लिया है? बताना क्या आंसर आएगा। तो प्यारे साथियों ध्यान देना, उत्तर प्रदेश के सरकार ने सीएम और मंत्रियों को अपनी सैलरी से इनकम टैक्स भरने का आदेश दिया है या निर्णय लिया है। याद रखना Uttar Pradesh. Option number B आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में अंडर 19 एशिया कप का खिताब जीता है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा अंडर 19 एशिया कप का खिताब जीता है, याद रखना सभी भारत ने। और किसको हराकर? तो याद रखना बांग्लादेश को हराकर। ठीक है, अब तक 7 बार एशिया कप का खिताब जीत चुका है कौन? भारत, ये आप याद रखना। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं प्यारे साथियों, सभी ध्यान देना। क्वेश्चन नंबर 35, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री 2019 का आयोजन हुआ? तो ध्यान देना, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है प्यारे साथियों, भारत और थाईलैंड के बीच, भारत और थाईलैंड के बीच जो है ये मैत्री युद्ध अभ्यास का आयोजन हुआ अभी हाल ही में, याद रखना सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस महिला खिलाड़ी ने हाल ही में यूएस ओपन 2019 का खिताब जीता है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, यूएस ओपन 2019 का किस खिताब किस महिला खिलाड़ी ने जीता है? तो याद रखना बियांका एंड्रेस्कू ने। किसने? Bianca Andreescu. Option number D आपका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पुरुष खिलाड़ी ने हाल ही में यूएस ओपन 2019 का खिताब जीता है? तो महिलाओं के बारे में जान लिया और पुरुषों के बारे में भी जानना है तो ध्यान देना प्यारे साथियों, राफेल नडाल ने। किसने? राफेल नडाल ने यूएस ओपन 2019 का खिताब जीता है, याद रखना option number C. Next question देखिए, हाल ही में कौन टेस्ट क्रिकेट में अब तक के सबसे युवा कप्तान बने हैं? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा अफगानिस्तान के राशिद खान। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस किस शहर में साइबर अपराध जांच पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो ध्यान देना प्यारे साथियों, किस शहर में साइबर अपराध जांच पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? तो याद रखना नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर आएगा, नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरे भारत में 5 सितंबर को शिक्षक दिवस किस व्यक्ति की जयंती पर मनाया जाता है? तो ध्यान देना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना है। तो सभी साथी कमेंट कर दीजिए कि किस व्यक्ति के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर हर वर्ष जो है 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाते हैं, ये आप कमेंट कर दीजिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41, हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त युद्ध अभ्यास 2019 शुरू हुआ, बताइए यह युद्ध अभ्यास का कौन सा संस्करण था या संस्करण है? तो ध्यान देना प्यारे साथियों, अभी हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त युद्ध अभ्यास 2019 शुरू हुआ और ये याद रखना 15वां संस्करण था भारत और अमेरिका के, अमेरिका के बीच, 15वां। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत ने हाल ही में किस देश में विकास हेतु 1 अरब डॉलर का कर्ज देने की घोषणा की है? तो ध्यान देना, भारत ने रूस को 1 अरब डॉलर का कर्ज देने की घोषणा की है, याद रखना ऑप्शन नंबर बी रूस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने हाल ही में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच से संन्यास लेने का ऐलान किया है? तो ध्यान देना, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा Mithali Raj, option number C. Next question देखिए, हाल ही में अजंता मेंडिस ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है, वह किस देश से संबंधित है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, अजन, माफ करना, अजंता मेंडिस ये जो है श्रीलंका के क्रिकेटर हैं, जिन्होंने जो है अपने तीनों फॉर्मेट से टेस्ट, टी ट्वेंटी और ओडीआई तीनों से जो है संन्यास लेने की घोषणा की है, याद रखना ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा, श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम मोदी ने हाल ही में लोगों और स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने हेतु एक अभियान शुरू किया है, जिसका नाम क्या है? तो ध्यान देना, इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा option number B, fit India movement. Next question, इनमें से किसके जन्म दिवस पर 29 अगस्त को प्रत्येक साल भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है? तो ध्यान देना प्यारे साथियों, मेजर ध्यानचंद, जिनको हॉकी का जादूगर कहा जाता है, मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर 29 अगस्त को खेल दिवस मनाया जाता है हर वर्ष भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस एशियाई देश ने हाल ही में गजनवी नामक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर बी। और याद रखना, पाकिस्तान ने अभी 2-3 महीने पहले ही शाहीना 2 नामक मिसाइल का भी परीक्षण किया था, शाहीना 2, याद रखना ये भी, ठीक है। चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस प्रथम आईपीएस अधिकारी को तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार 2018 दिया गया है? ध्यान देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही में किस प्रथम आईपीएस अधिकारी को तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार 2018 दिया गया है? तो याद रखना अपर्णा कुमार को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, अपर्णा कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन भारत की पहली महिला फ्लाइट, माफ करना, हाल ही में कौन भारत की पहली महिला फ्लाइंग यूनिट कमांडर बनी है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, S Dhami, option number D आपका करेक्ट आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है? तो ध्यान देना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है प्यारे साथियों। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा दिल्ली का फिरोज शाह कोटला स्टेडियम, इसका नाम बदलकर जो है अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कौन रोजर फेडरर को किसी सेट में हराने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आएगा सुमित नागल। सुमित नागल ने वर्ल्ड के टॉप थ्री, तीसरे नंबर पर हैं अभी रोजर फेडरर, इनको हराया है, जो कि ऐसा किसी भी भारतीय ने पहले नहीं किया था, याद रखना Sumit Nagal, option number C correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश ने हाल ही में पीएम मोदी को the King Hamad Order of the Renaissance सम्मान से नवाजा है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, बहरीन ने। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर आएगा, बहरीन, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय खिलाड़ी ने हाल ही में विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप का खिताब जीता है? ध्यान देना, यह भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है और इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आ जाएगा option number D Komalika Bari, D correct है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय को हाल ही में यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है? तो प्यारे साथियों ये भी क्वेश्चन बहुत प्यारा है, जितने भी क्वेश्चन है सिलेक्टेड हैं तो सभी जरूर याद रखना। ध्यान देना, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा नरेंद्र मोदी जी को, और उस, उस सम्मान का क्या नाम है तो याद रखना ऑर्डर ऑफ जायद, ठीक है, ऑर्डर ऑफ जायद याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कौन वर्ल्ड वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है? तो ध्यान देना, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है। हाल ही में कौन वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है? तो याद रखना सभी साथी कौन, याद रखना PV Sindhu, option number C आपका करेक्ट है, याद रखना पीवी सिंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 25 अगस्त 2019 को कौन सा पुस्तक का लोकार्पण हुआ? तो ध्यान देना प्यारे साथियों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही में 25 अगस्त 2019 को किस पुस्तक का लोकार-, लोकार्पण हुआ? तो याद रखना diary of Manu Gandhi, option number B आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, the diary of Manu Gandhi, याद रखना काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस ई कॉमर्स कंपनी ने हाल ही में भारत में दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस खोला है? तो ध्यान देना, ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है प्यारे साथियों, अमेजन ने, याद रखना कहाँ, तो हैदराबाद में, अमेरिका के बाद हैदराबाद में सबसे बड़ा जो है ऑफिस खोला है और भारत में ये सबसे बड़ा ऑफिस है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए गृह सचिव नियुक्त किए गए हैं? ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए गृह सचिव नियुक्त किए गए हैं? तो याद रखना Ajay Kumar Bhalla ji, option number D correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसे अगले कैबिनेट सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, अगले कैबिनेट सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है राजीव गौबा जी को, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक कौन दुनिया का सबसे बड़ा एसओ टू यानी सल्फर डाइऑक्साइड उत्सर्जन करता देश बन गया है, जो एक वायु प्रदूषण है। ये सल्फर डाइऑक्साइड गैस एक वायु प्रदूषण है, याद रखना।
इसका अभी सामने नाम आ रहा है भारत कि भारत जो है सबसे बड़ा उत्पादक या उत्सर्जन करता देश बन गया है सल्फर डाइऑक्साइड के मामले में। इससे पहले ये नाम था मिलान का, मिलान इटली, याद रखना मिलान इटली का ये नाम सबसे पहले हुआ करता था, लेकिन अब जो है भारत पहले नंबर पर है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में अंतिम टेलीग्राम कब भेजा गया? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, भारत में अंतिम टेलीग्राम भेजा गया था चौदह चौदह जुलाई 2013 को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। चौदह जुलाई 2013 के बाद अभी तक भारत में टेलीग्राम नहीं भेजा भेजा गया है, बंद कर दिया गया है इसको, याद रखना सभी। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। चलिए आगे देखिए, मुंबई महानगर का एसटीडी कोड क्या है? कभी कभी पूछ लिया जाता है और सबसे ज़्यादा पूछा जाता है मुंबई महानगर का। तो याद रखना मुंबई महानगर का एसटीडी कोड है जीरो डबल टू, याद रखना ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आ जाएगा जीरो डबल टू। आगे देखिए, अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना। अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? तो याद रखना ब्राह्मी लिपि। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर आएगा, ब्राह्मी लिपि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के एकमात्र किस राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो ध्यान देना भारत के एकमात्र किस राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? तो याद रखना नागालैंड की। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की किस भाषा को इटालियन ऑफ द ईस्ट कहा जाता है? तो ध्यान देना प्यारे साथियों, भारत में तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा तेलुगु, याद रखना, ठीक है। तेलुगु को क्या बोला जाता है? Italian of the east. देखिए सबसे ज़्यादा हिंदी बोला जाता है, दूसरे नंबर पर बंगला और तीसरे नंबर पर तेलुगु, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण भारत में हिंदी के क्षेत्र में किसने प्रसार प्रचार किया था? दक्षिण भारत में हिंदी भाषा के क्षेत्र में किसने प्रचार प्रसार किया था? तो प्यारे साथियों याद रखना सी राजगोपालाचारी ने। किसने? C Rajagopalachari. Option number B आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल काल की राजकीय भाषा क्या थी? तो ध्यान देना सभी साथी, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। मुगल काल की राजकीय भाषा थी फारसी, याद रखना ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो ध्यान देना बहुत अच्छा क्वेश्चन है प्यारे साथियों, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल में स्थित है, याद रखना option number B Bhopal. Next question, इनमें से किसे विश्व कला संग्रहालयों का भंडार कहा जाता है? तो ध्यान देना यह भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो याद रखना सलार जंग संग्रहालय को, और ये कहाँ स्थित है? तो हैदराबाद में, याद रखना हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो प्यारे साथियों ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ध्यान देना एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी विलियम जोन्स ने। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? ध्यान दीजिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया था कोनबर्ग ने कृत्रिम रूप से, और इसके लिए जो है इनको उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनसठ में नोबेल पुरस्कार मिला था चिकित्सा के क्षेत्र में, याद रखना Kornberg. Next question, tissue culture किसके अध्ययन से संबंधित है या किसके अध्ययन के लिए संबंधित है? तो ध्यान देना प्यारे साथियों, टिश्यू कल्चर के अंतर्गत जो है आनुवांशिकी का अध्ययन किया जाता है, याद रखना ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, आनुवांशिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोलास्का समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है?
ध्यान देना, काफी अच्छा क्वेश्चन है प्यारे साथियों। तो याद रखना मोलास्का समुदाय के जंतुओं के कवच कवच का अध्ययन कहलाता है कोंकोलॉजी। याद रखना ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, कोंकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, घाव का अध्ययन किया जाता है किस किस शास्त्र में, विज्ञान की किस शाखा में घावों का अध्ययन किया जाता है? तो याद रखना सभी साथी ट्रोमे ट्रोमेंटोलॉजी, ठीक है, सभी को याद रखना है ट्रोमेंटोलॉजी में। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी कार्य कर रही है? तो प्यारे साथियों वीवीआई क्वेश्चन है, जरूर याद रखना। पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी कार्य कर रही है? तो याद रखना green peace. Option number C आपका राइट आंसर आएगा, ग्रीन पीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित करती है किसको? तो प्यारे साथियों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित करती है अल्ट्रावायलेट किरणों को। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आएगा, अल्ट्रावायलेट किरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गैस वैश्विक उष्णता के लिए उत्तरदायी है, यानी तापमान में वृद्धि के लिए उत्तरदायी है? तो प्यारे साथियों तापमान में वृद्धि के लिए मैंने आपको कई बार साइंस वाली क्लास में पढ़ाया है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो ग्रीन हाउस गैस होती है वो याद रखना, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा option number C carbon dioxide gas और methane. Option number C correct है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वायुमंडल में जिस ओजोन छिद्र का पता लगाया गया है वह कहाँ स्थित है? तो ध्यान देना वीवीआई क्वेश्चन है ये भी, इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आ जाएगा अंटार्कटिका महासागर के ऊपर। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों से क्या होता है? तो प्यारे साथियों अभी मैंने बताया ना कि सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है कौन? ओजोन परत। याद रखना इससे त्वचा कैंसर होता है, skin cancer. Option number C आपका राइट आंसर आएगा, त्वचा कैंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहा जाता है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान देना। एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को कहा जाता है परिस्थितिकीय पदछाप। याद रखना ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आ जाएगा, परिस्थितिकीय पदछाप। नेक्स्ट क्वेश्चन, धारणीय विकास जिनके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है क्या? बताना संवेदनशीलता का विषय क्या है। सभी साथी ध्यान देना, इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आ जाएगा। सभी साथी ध्यान दीजिए, प्राकृतिक संसाधन। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आ जाएगा, प्राकृतिक संसाधन। सभी साथी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना सभी प्यारे साथी। भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो याद रखना देहरादून में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, देहरादून उत्तराखंड की राजधानी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखना लखनऊ उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थिर परितंत्र है? ध्यान दीजिए, इसका पार्ट वन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उसका लिंक जाके देख लेना, या चैनल के अंदर प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा, तो उसको भी जरूर देख लेना। ध्यान दीजिए, इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थिर परितंत्र है? तो याद रखना महासागर। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैंग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक क्या है?
तो प्यारे साथियों ध्यान देना, मैंग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक है राइजोफेरा। ऑप्शन नंबर ए याद रखना, राइजोफेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारिया वन कहाँ पाए जाते हैं? तो प्यारे साथियों ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो याद रखना मैंग्रोव वाले ज्वारिया वन पाए जाते हैं सुंदरबन डेल्टा में, पश्चिम बंगाल में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बाढ़ को रोका जा सकता है क्या करके? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, नदियों पर बांध बनाकर जो है बाढ़ को रोका जा सकता है। याद रखना डैम यानी बांध बनाकर। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सभी, निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो प्यारे साथियों ये भी बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान देना, निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो याद रखना गोल्जी काय से। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, सभी याद रखना गोल्जी काय। चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए मिलता है किसमें? तो याद रखना है आपको न्यूक्लियस के बाहर डीएनए मिलता है माइटोकॉन्ड्रिया में। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। और माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस बोला जाता है, यह भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित पोषकों में से कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति एवं संरचनात्मक घटक है? ध्यान देना इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा। तो याद रखना सभी साथी कैल्शियम। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर यहाँ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिकीय एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? तो प्यारे साथियों ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना। प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिकीय एवं आणविक नियंत्रण कहलाता है एपो, माफ करना एपोप्टोसिस, याद रखना एपोप्टोसिस। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 80% से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? ध्यान देना सभी साथी, 80% से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? तो याद रखना सभी साथी क्या है प्यारे साथियों, जल। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर आएगा, वाटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है कौन? किसके द्वारा पत्तियों का रंग हरा होता है? तो ध्यान देना सभी, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा क्रोमोप्लास्ट। सभी साथी याद रखना क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के कारण पत्तियां हरा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम मास कौन सा होता है? तो ध्यान देना शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम मास होता है फागुन, फाल्गुन, याद रखना फागुन। और प्रथम होता है चैत्र, याद रखना चैत्र। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सभी साथी ध्यान देना, क्वेश्चन नंबर पंचानवे ध्यान देना, भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मान्यता प्रदान की गई है? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए शक संवत को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में इनमें से कौन सा पशु दृष्टिगत नहीं है? यानी भारत का राष्ट्रीय प्रतीक में इनमें से कौन सा पशु का चित्र नहीं है? तो ध्यान देना घोड़ा, सांड और सिंह, इन तीनों का है लेकिन हिरण का नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आएगा हिरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत रत्न का डिजाइन किस वृक्ष के पत्ते की तरह बनाया गया है? तो प्यारे साथियों भारत रत्न जो भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है, याद रखना इसका जो, इसका जो आकार है वो पीतल के, पीपल के वृक्ष नहीं, पीपल के पत्ते की तरह है। पीपल के वृक्ष का जो पत्ता होता है ना, पीपल का पत्ता, उस तरह से जो है भारत रत्न पुरस्कार का डिजाइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत रत्न में भारत रत्न से विभूषित प्रथम विदेशी कौन थे? तो ध्यान देना प्यारे साथियों, यहाँ पे आपको दो बातें याद रखना है। पहला तो ये कि अगर आपसे ये पूछे कि भारत रत्न से विभूषित प्रथम विदेशी कौन है, तो याद रखना प्यारे साथियों आपका आंसर आ जाएगा डॉक्टर, माफ करना, खान अब्दुल गफ्फर खान, ठीक है, खान अब्दुल गफ्फर खान। और अगर ये पूछे कि पूर्णतः विदेशी कौन थे जिसको भारत रत्न दिया गया था, तो याद रखना नेशनल मंडेला, वहाँ आपका आंसर आएगा नेल्सन मंडेला, ठीक है। ये दोनों बातें आप याद रखना। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, ध्यान दीजिए, मरणोपरांत भारत रत्न इनमें से किसे दिया गया था? तो ध्यान देना बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया था लाल बहादुर शास्त्री जी को। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान देना सभी, इसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना है। ध्यान दीजिए, नोबेल पुरस्कार जीतने वाला प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री कौन था? तो प्यारे साथियों ध्यान देना, नोबेल पुरस्कार जीतने वाला प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री था Amartya Sen. Option number C आपका करेक्ट है। इनको उन्नीस सौ अंठानबे में जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था, याद रखना। और इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना है साथियों कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। क्वेश्चन ऑफ द डे है, गीत गोविंद के रचयिता कौन है? सूरदास, जयदेव, मीराबाई या विद्यापति? क्या आंसर आएगा सभी साथी, इसका आंसर क्या आएगा वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। पार्ट वन में मैंने आपसे पूछा था कि जीटी रोड किसने बनवाया था, तो उसका आंसर आएगा शेरशाह सूरी। काफ़ी साथियों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया है। इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा सभी कमेंट करके बताइए। और इसका पार्ट वन जिन्होंने नहीं देखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से क्लिक करके देख लेना। और वीडियो कैसा लगा है सभी कमेंट करके बताइए। सभी साथी वीडियो को लाइक कर देना। और हाँ प्यारे साथियों, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए, व्हाट्सएप में, फेसबुक में अपने सभी साथियों के साथ जरूर वीडियो को शेयर करिए। तो साथियों वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताना। सभी से मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद सभी को, वंदे मातरम।